आप सभी को प्रणाम और Bole Vibha में आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं Vibha Rani और आज मैं आपके सामने एक बहुत ही अनमोल चीज़ लेकर के आई हूँ। वैसे आपको शायद लग बड़ा अटपटा लग सकता है कि मैं एक पति की चिट्ठी जो उन्होंने अपनी पत्नी के नाम लिखी थी वो मैं पढ़ रही हूँ। किसी पति की चिट्ठी किसी पत्नी के नाम लिखी हुई हो और उसे सार्वजनिक रूप से पढ़ना, <laughs> लेकिन ये चिट्ठी सार्वजनिक रूप से प्रकाशित है और मैं उस चिट्ठी को पढ़ने जा रही हूँ आपके सामने। यह चिट्ठी लिखी है हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति Dr Rajendra Prasad ने अपनी पत्नी राजवंशी देवी को। आज तीन दिसंबर है। आज के ही दिन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में Dr Rajendra Prasad का जन्म हुआ था बिहार के जीरादेई गांव में। Dr Rajendra Prasad वकालत पढ़ चुके थे, चाहते तो बहुत प्रैक्टिस कर सकते थे, बहुत पैसे कमा सकते थे, लेकिन उन्होंने अपने आप को और अपने जीवन को देश सेवा के काम में लगाया। इसी देश सेवा में के काम में लगाने के लिए उन्होंने पत्र लिखा था अपनी पत्नी को और जानना चाहा था कि उनकी क्या राय है कि वो क्या करें। यह पत्र उन्होंने भोजपुरी में लिखा है और मैं भोजपुरी में ही इसे पढ़ने की कोशिश कर रही हूँ। हालांकि मेरी भोजपुरी उतनी अच्छी नहीं है, पर फिर भी ओरिजिनल भाषा में लिखे हुए पत्र का अपना अलग ही सौंदर्य होता है। तो राजेन्द्र बाबू का पत्र पत्नी राजवंशी देवी के नाम। आशीर्वाद। आजकल हमनी का अच्छी तरह से बानी, उहाँ के खैर सलाह चाही जे खुशी रहे। आगे एह तरह के हाल ना मिलल, एह से तबीयत अंदेशा में बाटे। आगे ई जे कुछ अपना मन के हाल खुल कर लिखे के चाहत बानी। चाही कि तू मन दे के पढ़ के एह पर खूब विचार करीह आ हमरा पास जवाब लिखीह। सब केहू जानेला कि हम बहुत पढ़ल बानी, बहुत नाम भइल, एह से हम बहुत पैसा कमाएब। सब केहू के इहे उम्मीद रहेला कि हमार पढ़ल लिखल सब रुपया कमाए वास्ते बाटे। तोहार का मन हवे से लिखीह। तू हमरा के सिर्फ रुपया कमाए वास्ते चाहेलू कि औरो कोनो काम वास्ते? लड़कपन से हमार मन रुपया कमाए से फिर गइल बाटे आ जब हमार पढ़े में नाम भइल तो हम कबही ना उम्मीद कइनी कि ई सब रुपया कमाए वास्ते होत बाटे। एही से अब हम ऐसन बात तोहरा से पूछत बानी कि जे हम रुपया ना कमाई तो तू गरीबी से हमरा साथ गुजर कर लेबू ना?
हमार तोहार संबंध जिंदगी भर वास्ते बाटे। जे हम रुपया कमाई तबो तू हमरे साथ रहबू, ना कमाई तबो तू हमरे साथ रहबू। बाकी हमरा ई पूछे के हवे कि जो ना हम रुपया कमाई त तोहरा कौनो तरह के तकलीफ होई कि नाही। हमार तबीयत रुपया कमाए से फिर गईल बाटे। हम रुपया कमाए के नइखी चाहत। तोहरा से ए बात के पूछत बानी कि ई बात तोहरा कैसन लागी। जो हम ना कमाएब त हमरा साथ गरीब का नाहित रहे के होई। गरीबी खाना, गरीबी पहिरना, गरीब मन करके रहे के होई। हम अपना मन में सोचले बानी कि हमरा कौनो तकलीफ ना होई, बाकी तोहरो मन के हाल जान लेवे के चाहत बानी। हमरा पूरा विश्वास बाटे कि हमार स्त्री सीता जी का नाहित जवना हाल में हम रहे ओही हाल में रही हैं। दुख में सुख में हमरा साथ ही रहला के आपन धर्म, आपन सुख, आपन खुशी जनी है। एह दुनिया में रुपैया के लालच में लोग मरत जात बाटे। जे गरीब बाटे सेहू मरत बाटे, जे धनी बाटे सेहू मरत बाटे। त फिर काहे के तकलीफ उठावे। जेकरा सबूर बाटे से ही सुख से दिन काटत बाटे। सुख दुख केहू का रुपैया कमैले आ ना कमैले ना होला। करम में जे लिखल होला से ही सब होला। अब हम लिखे के चाहत बानी कि हम जे रुपया ना कमाएब त का करब। पहिले तो हम वकालत करे के ख्याल छोड़ देब, इम्तहाने ना देब, वकालत ना करब। हम देश का काम करे में सब समय लगाइब। देश वास्ते रहना, देश वास्ते सोचना, देश वास्ते काम करना, इहे हमार काम रही। अपना वास्ते ना सोचना ना काम करना, पूरा साधु ऐसन रहे के। तोहरा से चाहे महतारी से चाहे और केहू से हम फर्क ना रहे, घर ही रहे, बाकी रुपया ना कमाएब। सन्यासी ना होखब, बाकी घरे रह के जे तरह से हो सकी देश के सेवा करब। हम थोड़े दिन में घर आइब तो सब बात कहेब। ई चिट्ठी और केहू से मत देखइह, बाकी विचार के जवाब जहाँ के जल्दी हो सके लिखिह। हम जवाब वास्ते बहुत फिक्र में रहेम, अधिक यह समय ना लिखे। राजेंद्र।
राजेंद्र बाबू फिर लिखते हैं इसके आगे आगे ई चिट्ठी दस बारह दिन से लिखले रहली हवे, बाकी भेजत ना रहली हवे। आज भेज देत बानी। हम जल्दिए घर आइब, हो सके त जवाब लिखी ह, नहीं तो घर आवे पर बात होई। चिट्ठी केहू से देखई ह मत। राजेंद्र। और उसके बाद पता है, राजेंद्र प्रसाद, अठारह मिर्जापुर स्ट्रीट, कलकत्ता। और अब आप सोच सकते हैं कि ऐसे पत्र को पाकर उनकी पत्नी के क्या विचार रहे होंगे और देश को पहला राष्ट्रपति मिलने में उनकी क्या भूमिका रही होगी। वह पत्नी जो उनके जीवन में कब आई, जब उनकी उम्र बारह साल की थी। और राजवंशी देवी का विवाह जब राजेंद्र प्रसाद से हुआ तो बड़े धूमधाम से हुआ। घोड़ों, बैलगाड़ियों और हाथी के साथ चले बारात को वधू के घर पहुँचने में दो से तीन दिन लग गए थे। हुआ ये था कि वर एक चांदी की पालकी में, जिसे चार आदमी उठाते थे, सजे धजे बैठे थे और रास्ते में उन्हें एक नदी भी पार करनी थी। अब बारातियों को नदी पार कराने के लिए नाव का इस्तेमाल किया गया। घोड़े और बैलों ने तैरकर नदी पार की, मगर इकलौते हाथी ने पानी में उतरने से साफ इनकार कर दिया, जिसके कारण हाथी को पीछे ही छोड़ना पड़ा। लेकिन इस बात का दुख उनके पिता महादेव सहाय को बड़ा हुआ था। उसके बाद हुआ ये कि वधू के घर पहुँचने से दो मील पहले ही उन्होंने, उनके पिता ने देखा कि किसी अन्य विवाह से दो हाथी लौट रहे हैं। बस उन्होंने फटाफट लेन देन तय किया और परंपरा के अनुसार फिर हाथी विवाह के साथ शामिल हुआ। किसी किसी तरह से बारात आधी रात में लड़की वालों के यहाँ पहुँची। <laughs> लंबी यात्रा और गर्मी से सभी बेहाल थे और बर महाशय तो बेचारे पालकी में ही सो गए थे। बड़ी कठिनाई से उन्हें विवाह के रस्म के लिए उठाया गया। और पहले की परंपरा थी, आप ये सोचिए कि उस समय शादी हो जाना एक बात थी, लेकिन पति पत्नी साथ में रहना, आपस में मिलना जुलना, बातचीत करना, ना जीना बिल्कुल नहीं। तो राजेंद्र बाबू को भी उन दिनों अपनी पत्नी से बात करने का मौका कम ही मिलता था। और राजवंशी देवी जी वो अपने रिवाज के अनुसार पर्दे में ही रहती थी। छुट्टियों में घर आते थे राजेंद्र बाबू, तब भी उन्हें कम मौका मिलता था बातचीत करने का। बाद में राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल हो गए, तब तो और भी कम मौका मिलता था मिलने या बात करने का।
लेकिन इन दोनों पति पत्नी के बीच जो समर्पण भाव था और जो आपसी प्रेम था और जो एक अपनी समझदारी होती है कि हम पत्नी से पूछ करके कुछ काम करें, उसके सलाह मशवरे के बाद हम कोई काम करें, यह इस पत्र में आपको इसकी झलक मिल सकती है। और आज जब पूरा देश राजेंद्र बाबू का जन्मदिन मना रहा है तो मैंने इस देर रात में ही सही सोचा कि यह आपके सामने मैं प्रस्तुत करूं। इस पत्र को वैसे मैंने बहुत पहले, मेरे ख्याल से 2008 में मैंने अपने ब्लॉग छमक छल्लो कहिस डॉट ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम में डाला है। आप वहां से भी इसे पूरा पढ़ सकते हैं। वैसे ये कहा, ये, ये पत्र उनका, उन मृत्युंजय प्रसाद जी का लिखा हुआ पुण्य स्मरण नाम की किताब से मैंने लिया था। तो आप सबको इस पत्र आप आप सब सुने, वहाँ मिले तो आप इसको पढ़ें, मेरे ब्लॉग पर से भी लेकर के पढ़ सकते हैं और अगर वो किताब आपको मिलती है तो किताब से भी लेकर के पढ़ सकते हैं। और मैं यहाँ आपको, मैंने तो सुनाया ही। तो पत्र की मिठास, मैं हमेशा कहती हूँ कि पत्र अब हम लोगों के जीवन से निकलता जा रहा है, लेकिन उस समय पत्र ही एक आसरा होता था। तो पत्र की मिठास किस तरह से यहाँ है, भाषा की मिठास अपनी भाषा भाषा में लिखा हुआ है, भोजपुरी भाषा में, वो यहाँ पर है और आप सबको एक रूप यहाँ मिलेगा। तो चलिए आज हम यहीं पर रुकते हैं और अगले दिन हम फिर किसी और विषय पर आपके साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आपने अगर हमारा चैनल अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, अपना ख्याल रखें, क्योंकि आप हैं तो हम हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, शब खैर।